हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back to my channel Indian Mumma and baby. Guys, आज के इस वीडियो में आप ये जानने वाले हैं कि pregnancy के टाइम पर अगर बार बार यूरिन आती है, यूरिन जल्दी जल्दी जाना पड़ता है, तो ये किस बात का संकेत होता है? क्या ये लड़का होने की निशानी होती है या फिर लड़की होने की? आखिर बार बार पेशाब आती क्यों है? इस वीडियो में आप बहुत ही बारीकी से जानने वाले हैं कि urine problem during pregnancy क्यों होती है, इसके क्या रीज़न होते हैं, इससे बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को क्या उपाय करने चाहिए और कब डॉक्टर के पास जाना चाहिए। पूरी डिटेल में आज हम चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, समझिएगा और ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो को करते हैं शुरू। उससे पहले बस हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं, इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखना चाहते हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए और आप वीडियो तुरंत देख लें। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले ये जानते हैं कि pregnancy में बार बार पेशाब आती क्यों है। देखिए, काफी महिलाओं को pregnancy के नौवें महीने में, यानी कि जब आपके डिलीवरी का टाइम नजदीक होता है तो यूरिन आने लगती है, क्योंकि बच्चा हेड डाउन करने लगता है, बच्चे का जो सिर होता है वो निचले हिस्से में आने लगता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दबाव बनने लगता है और जब प्रेशर पड़ेगा तो जाहिर सी बात है आपको बार बार यूरिन आ सकती है। तो नौवें महीने में अगर ये चीज़ आपको हो रही है डिलीवरी होने से पहले, यानी कि जो डिलीवरी डेट है उससे पहले ही आपको ये चीज़ होने लगी है, बार बार सुसु आने लगी है, तो आपको समझ जाना है कि ये डिलीवरी होने का संकेत है। वहीं काफ़ी महिलाओं के साथ क्या होता है, उन्हें शुरुआती महीनों से ही, मतलब जैसे उनकी pregnancy कंफर्म होती है वैसे ही ये प्रॉब्लम होने लगती है। किसी को फर्स्ट ट्राइमेस्टर में होती है तो किसी को सेकेंड ट्राइमेस्टर में होती है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है, अगर आपके यूरिन में जलन जैसी होती है, आपको बार बार यूरिन आ रही है लेकिन जलन भी हो रही है और एक एक दो दो बूंद करके यूरिन आ रही है, तो आपको हमेशा डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। अगर आपके प्राइवेट पार्ट में खुजली हो रही है और बहुत ज़्यादा जलन होती है यूरिन करते टाइम पे, तो आपको समझ जाना है कि आपकी यूरिन में इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। और यूरिन का जो कलर होता है, जो डार्कनेस होती है यूरिन में, वो दोस्तों पानी कम पीने की वजह से भी हो सकती है, ठीक है। तो पानी की कमी आपको अपने बॉडी के अंदर बिल्कुल भी नहीं होने देना है, ठीक है। कम से कम pregnancy में दो से तीन लीटर पानी आपको रोजाना पीना है ताकि गर्भस्थ शिशु को परेशानी ना हो और आपके बॉडी के अंदर डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम ना हो। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। हमेशा आपको अपने प्राइवेट पार्ट को क्लीन करके रखना है, साफ सुथरा रखना है। जब भी आप यूरिन पास करने जाएं तो हमेशा पानी का यूज करें ताकि इन्फेक्शन से बचा जा सके। इस बात का आपको ध्यान रखना है।
ऐसी स्थिति में काफी लोगों का ये भी मानना है दोस्तों कि अगर यूरिन का कलर पीला आता है और बार-बार यूरिन आती है तो माना जाता है कि ऐसे में होने वाली जो संतान होती है वो बेटा होता है। वहीं अगर यूरिन की समस्या आपको पूरी pregnancy में नहीं होती है तो ऐसे में लड़की होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, जबकि ये पूरी तरह से ठीक नहीं है, सही नहीं है। मैंने आपको रीज़न भी बताए हैं कि आखिर यूरिन का जो कलर होता है वो पीला कब आता है। ज़्यादा दवाइयाँ लेने से, जैसे कि डॉक्टर कुछ दवाइयाँ आपको देते हैं खाने के लिए, तो जब दवाइयाँ वगैरह खाते रहते हैं तो उससे भी यूरिन का जो कलर होता है वो डार्क पीला आने लगता है। साथ ही जब यूरिन में इन्फेक्शन होता है तब भी यूरिन का कलर डार्क आ सकता है, या फिर पानी की कमी से भी यूरिन का कलर डार्क आ सकता है। ठीक है, बस आपको यही चीज का ध्यान रखना है कि अगर आपके पेशाब में जलन होती है, बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है प्राइवेट पार्ट में, तो जल्दी से जल्दी डॉक्टर से कंसल्ट करें। ठीक है, इस बात का ही आपको ध्यान रखना है। यूरिन से आप 100% श्योर नहीं हो सकती कि होने वाला बच्चा जो है लड़का ही होगा या लड़की होगी, इससे बिल्कुल भी पता नहीं लगाया जा सकता क्योंकि इसका कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है। ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए हमसे जरूर जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।